का इन खबर में आपका स्वागत है। इनसे मिलिए। ये हैं 50 वर्षीय ओम नारायण वर्मा, रहने वाले हैं मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले के चांद तहसील के गांव बड़ीबाड़ी के। नए साल पे इन्होंने अनोखा फैसला किया है। जी हाँ, ये किसी फिल्मी पटकथा जैसी कहानी लग रही है, जिसमें इन्होंने अपनी आधी ज़मीन का उत्तराधिकारी अपने कुत्ते जैकी को घोषित कर दिया है। जिसने भी सुना यही सोचा कि आखिरकार क्या हो गया इनको, क्या इनके पास परिवार नहीं है, बच्चे नहीं हैं, क्यों इन्होंने ऐसा फैसला किया। तो आपको बता दें कि इनका भरा पूरा परिवार है, दो पत्नियां हैं, एक पत्नी से एक बेटा, तीन बेटियां और दूसरी पत्नी से तीन बेटियां हैं। लेकिन पारिवारिक झगड़े और कलह की वजह से ये इतने खिन्न हो गए कि इन्होंने ये सोचा कि जो हमारी देखभाल करेगा उन्हीं को ये अपनी प्रॉपर्टी देंगे। दूसरी पत्नी इनकी देखभाल कर रही है और 11 महीने का कुत्ता जैकी इनके साथ हर समय साय के की तरह रहता है, वही देखभाल करता है। लिहाजा दोनों के बीच इन्होंने अपनी ज़मीन बांट दी आधी आधी। इनके पास कुल 21 एकड़ ज़मीन है। अब इसके बाद ओम नारायण वर्मा गांव के पहले सरपंच भी रह चुके हैं। वो कहते हैं कि मुझे अपने बच्चों पे भरोसा नहीं है, इसलिए मेरे मरने के बाद मेरी संपत्ति का आधा हिस्सा मेरे पालतू कुत्ते जैकी का होगा और आधा हिस्सा मेरी पत्नी चंपा, जो कि दूसरी पत्नी है, उनके नाम होगा। जो इसमें कहा गया है कि जो कोई कुत्ते की देखभाल करेगा वो उस कुत्ते के हिस्से में लिखी गई संपत्ति का असली हकदार होगा। वर्मा कहते हैं कि पारिवारिक विवाद चल रहा था और कोई सुन के नहीं दे रहा था, इसलिए उन्होंने ये कदम उठाया है। अब इनको पता चलेगा कि पिता की देखभाल न करने या आपस में कलह करने का नतीजा क्या होता है। कुत्ते जैकी को कुछ भी पता नहीं कि आखिरकार उसके नाम पे क्या हो रहा है और वो कितनी ज़मीन का मालिक बन गया है। बहरहाल ये खबर नए साल में खूब सुर्खियां बटोर रही है और वायरल हो रही है। तो आप रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें।